Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार। Doctor Baba Saheb Ambedkar open university department journalism and mass communication की तरफ से मैं डॉक्टर अखिलेश उपाध्याय आप सभी विद्यार्थी मित्रों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। विद्यार्थी मित्रों, आज का जो सत्र होगा, जो आज का व्याख्यान होगा, वो केस स्टडी बेस्ड पे है कि कैसे केस स्टडी हम करें, क्या केस स्टडीज़ के मायनेज हैं। एडवर्टाइज और पब्लिक रिलेशन में, एडवर्टाइजिंग में मैंने यूनिट सेवन में इसकी चर्चा की थी कि एडवर्टाइज एडवर्टाइजिंग में अर्थात विज्ञापन में किस तरीके से इसकी भूमिका है, क्या इसका योगदान है और कैसे करते हैं। और आज जो इस पर हम चर्चा करेंगे विद्यार्थी मित्रों की ओवरऑल जो हम देखें कि पत्रकारिता जगत में एडवर्टाइजिंग में ख़ासतौर से जब केस स्टडी हम करते हैं कोई ब्रांडिंग में, एडवर्टाइजिंग में, तो इसके क्या मायने हैं, क्या इसके विषय वस्तु क्या है, इसकी सब्जेक्टिविटी क्या है और ऑब्जेक्टिविटी क्या इसकी है, इस विषय में चर्चा हम करेंगे। तो पहला ये भी हम इसमें देखेंगे कि समस्या कहाँ होती है केस स्टडी में करने से पहले उसकी एनालाइज किस तरीके से हमको करना है, किस तरीके से उसका विशेषीकृत करना है। दूसरा कि अवसर बनाम बाध्यता, अर्थात कि जो आप केस स्टडी करने जाते हैं तो एक तो अवसर है आपके पास, उसको आप भुनाते हैं। दूसरा कि कभी-कभी जब ऑब्स्टिकल में आप होते हैं, चुनौतियों भरा जब समय आपका होता है, उस समय आप किस तरीके से केस स्टडी करते हैं, यह बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ हो जाती है, ख़ासतौर से उन उनके लिए या उन कंपनियों के लिए, उस संगठन के लिए जिस समय ख़ासतौर से बुरे दौर से गुजर रही होती हैं या उनका जो मार्केट होता है उसमें मार्केट वैल्यू उनकी कम हो जाती है। उस सिचुएशंस में जो विज्ञापन उनका होता है, जो उनका रोज़गार प्रबंधन होता है, जिस तरीके से उनको आगे की योजना बनानी है, उनका फ्यूचर प्लान करना है, उस बिहाफ पे अगर देखें तो केस स्टडी कैसे करें, किस तरीके से जो कंज्यूमर है, जो बायर है, किस तरीके से उन पे फेथ करें और कैसे अपने आप को आगे देखें, कैसे मार्केट में जो दौड़ बनी हुई है, जो कंपटीशन बना हुआ है, जैसे कंपटिटिव मार्केटिंग में किस तरीके से अपने को वेल एस्टेब्लिश्ड करें, ये इम्पोर्टेंट चीज़ हो जाती है। तो इसमें हम देखेंगे कि अगर एक अवसर होता है तो ठीक है, लेकिन बनाम चुनौतियाँ जब होती हैं तो उस समय किस तरीके से आपको patiencefully keep and calm mind से देखना होता है और उसमें ये इस बात का ध्यान रखना होता है कि कहीं विपरीत परिस्थिति में कुछ ऐसे निर्णय ले लिए जाएँ जिससे कि कंपनी के छवि पे, मतलब उस जो उसका कंपनी का इमेज है, जो ब्रांडिंग है, उस पर कहीं उसको नुकसान पहुँचे, यह हमको विशेष रूप से देखना पड़ता है। दूसरा दूसरा इसमें हम देखेंगे कि क्यों केस स्टडी ज़रूरी है। जो इसमें जो हम स्ट्रक्चर में इस पूरे यूनिट में हम देखेंगे केस स्टडी जो लास्ट यूनिट है विद्यार्थी मित्रों, कि केस स्टडी क्यों ज़रूरी है और दूसरा कि कैसे हम इसको तैयार करें, और जो तीसरा मैंने आपसे बात की कि अवसर बेस्ड केस स्टडी जो है, अपॉर्चुनिटी बेस्ड केस स्टडी जो केस स्टडी है उसको हम कैसे करें, क्राइसिस बेस्ड स्टडी कैसे करें, उसके बाद क्या किन किन साधनों को कैसे हम प्रयोग करेंगे, और उसके बाद लास्ट में आप देखेंगे विद्यार्थी मित्रों का अपना खुद से मूल्यांकन आप कैसे करेंगे। इनको जब आप पढ़ेंगे तो देखेंगे कि आप क्या आपने पाया, तो इसका खुद से बैठ करके एक अभ्यास बना करेंगे घर बैठ कर, तो निश्चित रूप से इसको आपको लाभ मिलेगा। और सिचुएशन जब भी चल रहा है कि why case study, what is the importance of the case study in the current scenario. The point is the in the current scenario of the globalizations and ever changing markets dynamics, it is the becoming more and more necessary to understand the practical challenges that organizations and brands are facing on ground. It means the maximum company and max, maximum branding and the institute, any organization uh, are, are going to uh, launch uh, different organizations, uh, different advertisement uh, through the uh, through the different channels like uh, satellite, uh, satellite channels like, uh, like uh, social media in different different ways. In the sense, it means उसमें ये देखना होता है कि सबसे जो ज़रूरत वाली देखना है कि किस कैसे आप अपने आप को प्रैक्टिकलिटी में आप उसको देखते हैं, किस तरीके से जो करंट सिनेरियो चल रहा है जो मार्केट का, उसमें किस तरीके से आप, आप अपने को एडजस्ट करते हैं और जो ग्राउंड पे किस तरीके से अपने प्लान को बनाते हैं, इसमें ये चीज़ें महत्वपूर्ण हो जाती हैं। सपोज that first होता है कि आपका जो एडवर्टीजमेंट आप बनाते हैं या जो प्रोडक्ट आप लॉन्च करने जा रहे हैं कि how to know about this, कितना उसके बारे में आप जानते हैं, how to explain on the audience, how to explain on the in the consumers in the different platform. Otherwise अगर आप उसको uh, सही से, अगर आपकी नॉलेज अच्छी है लेकिन आप प्रेजेंटेशंस उसका अगर आप अच्छे से नहीं कर पाते हैं तो डेफिनेटली आप फेल हो जाएँगे। You will fail in the your Your aim. अगर आप निश्चित रूप से प्रेजेंटेशन नहीं कर पाते हैं तो उसका परिणाम आपको नकारात्मकता में ले जाएगा। सेकंड होता है कि थियरीज ऑफ द मार्केटिंग, क्या कॉन्सेप्ट है, मार्केट की जो अभी थियरी क्या चल रही है, कैसे काम कर रहा है और किस तरीके से आप उसको अपने तरीके से देख पा रहे हैं, किस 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 तरीके से उसका स्टडी आप कर रहे हैं। मार्केट कुछ और तरीके से चल रहा, आप उसको कुछ और तरीके से चलाना चाह रहे हैं, तो निश्चित रूप से आप नहीं उसके साथ सामंजस्य बैठा पाएंगे, तालमेल की कमी नज़र आएगी। एंड सेकेंड पॉइंट अभी अगर देखें कि क्रिटिकल जो जंक्चर है, it means जो, जो बीच के जो आएंगे, जो रास्ते आएंगे, जो आपको एनालिसिस करना पड़ेगा कि जो मार्केट किस तरीके से चल रहा है, तो हमको अपने जो प्रोडक्ट है उसको हम किस तरीके से एज ए प्रोड्यूस करेंगे, एज ए उसको बनाएंगे, तब जा कर के अब एनालिसिस करेंगे दूसरे प्रोडक्ट्स का, तब निश्चित रूप से आप उसका देखेंगे। और नेक्स्ट जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग जो पावर है किसी एक व्यक्ति के पास होना चाहिए, या जो एम्प्लॉय हो का, कार्य कर रहा है उसके पास इस तरीके की चीज़ें होनी चाहिए कि वो जब ज़रूरत हो मार्केट के हिसाब से वो डिसीजन ले सके। एक हिस्टोरी में अगर मैं एग्जांपल दूं कि अगर भारत में आज़ादी के बिफोर इंडिपेंडेंट जब भारत में डिफरेंट कॉलोनीज थी, लाइक फ्रांस थी, ब्रिटेन था, पोर्तुगीज़ थे, तो उसमें क्या हुआ कि जो फ्रांस और इसकी चल रहा था, फ्रांस और ब्रिटेन की जब यहाँ पे कर्नाटक में वार चल रहा था, उस समय सिचुएशन दो तरीके से वहाँ डिपेंड करती है। फ्रांसीसी वहाँ पे इसलिए हार गए क्योंकि उनका जो जो लीडर था, it means जो यहाँ पे भारत में डील कर रहा था, उसको किसी परमिशन के लिए लेने के लिए सबसे पहले फ्रांस के पास जो है मेल या तार किस तरीके से माध्यम भेजना पड़ता था, उसका फिर जवाब आता था, फिर जाके वो एक्शन ले पाते थे। इधर ब्रिटेन सारे डिसीजन खुद से लेने के लिए सक्षम था, जो भी प्लान एग्जीक्यूट बनाता था उसको एग्जीक्यूट कर देता था। या दूसरा सिचुएशन अगर सामने अगर हम उस पर जाएं वार एंड हिस्ट्री में, तो देखें कि अगर सामने फौज खड़ी है उस समय अगर आप निश्चित रूप से आप अगर प्लान किसी और दूसरे से कोई बैठा हो उसे दूसरे से पूछेंगे तो सूचना आते आते आपको कहीं देर हुई, तो उस सिचुएशन में आप निश्चित जो युद्ध होगा, जो वार होगा, उसमें आपको नकारात्मकता देखने को मिलेगी, आप हार गए होंगे उसमें, क्योंकि परिणाम आते आते तब तक सारा आपका प्लान वो दूसरा समझ जाएगा और उसके प्लान को आप समझे रहेंगे, लेकिन आप कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे। दूसरा इन द सेंस ऐसे भी हम इसको देख सकते हैं कि मार्केट के सिनेरियो के हिसाब से अगर कुछ आपके प्लान अगर दिमाग में चल रहा है तो निश्चित रूप से उसी समय आपको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, अदरवाइज वो प्लान आपका फेल कर जाएगा अगर आप सोचते रहेंगे कि हम आगे करेंगे पीछे करेंगे, क्योंकि वो प्लान हो सकता है किसी और के माइंड में आ जाए। एंड नेक्स्ट है good management and global leaders. It means आपके पास have a good management quality and skills and Your capacity and your thinking power is the like a global global concept, global scenario. It should be your thinking power in the in the concept of the global. आपका जो थिंकिंग पावर होना चाहिए, आप ग्लोबल तरीके से, वैश्विक तरीके से आपकी सोच होनी चाहिए। अदरवाइज अगर आप वैश्विक तरीके से नहीं सोच पाते हैं, प्रबंधन आपको उस तरीके से नहीं कर पाते हैं, तो मार्केट के सिनेरियो में आप नहीं उतर पाएंगे, आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दुनिया जो है अभी ग्लोबल विलेज के कॉन्सेप्ट चल रही है और सब कुछ एक जगह, एक एक मकान में कह लें या मुट्ठी में कह लें, आप एक कमरे में कह लें उसको, या आ, आ, आप उसको या बाज़ार कह लें, जो कह लें, एक जगह सीमित है, क्योंकि आपके पास गजट्स है और गजट में सारी चीज़ों को आप उसमें समाहित है, जो भी आप लेना चाहते हैं, जो भी कुछ करना चाहते हैं, उस गजट के माध्यम से कर पाते हैं। अर्थात जो भी मार्केट है आपके पास है, ऑनलाइन के माध्यम तमाम हैं, आप फिजिकल मार्केटिंग के तमाम संसाधन हैं, और तमाम पूरी दुनिया में जो सिचुएशन अभी हाल फिलहाल में चल रही है, उस सिचुएशन के हिसाब से अगर देखें तो कहीं ना कहीं आप कहीं भी जा कर के कहीं किसी देश का प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। ये मैनेजमेंट और ग्लोबल स्किल और ग्लोबल पावर के हिसाब से, ग्लोबल थिंकिंग के हिसाब से अगर आप चलेंगे तो निश्चित रूप से केस स्टडी अपने सही तरीके से आप बना पाएंगे और उसको आप एग्जीक्यूट कर पाएंगे। अगर इन सब सारी चीज़ों का अगर मूल्यांकन अगर कोई करता है तो निश्चित रूप से एक अच्छा केस स्टडी आप बना सकते हैं, उसको कर सकते हैं। दूसरा, केस स्टडी हेल्प टू, क्या क्या मदद करता है बनाने में। केस स्टडी अगर आप बनाते हैं, आप कहीं आप जाते हैं, इन दो आप रिसर्च कुछ भी करते हैं, तो सबसे जो पहला होता है कि आपको मार्केट समझने में आपको मदद करता है कि मार्केट में क्या क्या चीज़ें उपलब्ध हैं, मार्केट में किस तरीके से मार्केट का बिहेवियर है, ब्रांड सब क्या क्या है, एक्सेसिबिलिटी किसकी है, और जो ब्रांड है उसकी वैल्यू कितनी है और उसकी प्राइस कितनी है और मार्केट की रीच कितनी है। ये आपको जब मार्केट में आप जाते हैं तब जा कर के आप समझ पाएंगे कि इसकी रीच कितनी हो पाएगी। दूसरा, help understand various positive moments, जो मैंने आपको बताया कि आप जाएंगे तो आपको इतनी सारी पॉजिटिव चीज़ मिलेंगी। ये जो सेकेंड, मार्केट में जो क्राइसिस का सिचुएशन चल रही है, मार्केट किस तरीके का चल रहा है, किस तरीके से जो कंज्यूमर किन चीज़ों को ले पा रहा है। अभी जो सिचुएशन अगर हम कोविड काल की बात करें, आफ्टर कोविड अभी थोड़ा थोड़ा जो मार्केट रन कर पा रहा, तभी लोग निश्चित रूप से ज़रूरत वाली चीज़ों को ले पा रहे हैं। कहीं कोई एक्स्ट्रा चीज़ या कोई कुछ ऐसा जो सेलिंग या ख़रीद नहीं पा रहे हैं, उसको बाइंग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इस बात का भी डर है कि थर्ड वेव आ सकता है। तो जो ज़रूरत डेली ज़रूरत की चीज़ें हैं, ज़रूरतमंद जो चीज़ें हैं जिसके लिए उनको डेली निर्भर रहना पड़ता है खाने पीने की चीज़ें, इन पे वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, इन चीज़ों को ले पा रहे हैं। और बाकी जो अननेसेसरी चीज़ें जैसे कि फैशन वाली चीज़ें आ रहा कुछ है, उस पर ऐसा नहीं कि ध्यान नहीं दे रहे हैं, लेकिन अगर बिफोर कोविड हम बात करें उसके हिसाब से आज उस पर कम ध्यान दिया जा पा रहा है। और इसका लिहाजा यह है कि तमाम जो है सेक्टर में बहुत नुकसान हुआ। लाइक जैसे अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा किस सेक्टर में नुकसान, तो सबसे ज़्यादा टूरिज्म एंड ट्रैवल ट्रैवल में सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि टूरिज्म और ट्रैवल पूरी तरीके से एकदम हंड्रेड से जीरो पे आ गया because of the Covid, due to Covid. क्योंकि अगर आप कहीं कोई जाते हैं, सबसे ज़रूरत है ट्रैवलिंग की और रहने की, आ, आ, आपको लेना पड़ेगा, खाने में रुकना पड़ेगा, कहीं खाना पड़ेगा, तो जो सारी चीज़ें हैं उस सारी चीज़ें बंद बैन थी, तो कोई बगैर इन चीज़ों के मिले घूमने का कोई प्लान एग्जीक्यूट नहीं कर सकता, कोई ऐसे कोई आइटेनरी नहीं बना सकता, क्योंकि इस ज़रूरत की जो चीज़ें हैं, खाने पीने वाली जो चीज़ें हैं, वो अगर उसे ना मिले तो कहीं नहीं जा, नहीं जा सकता। इस हिसाब से टूरिज़्म का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। अब सारी जो टूरिज़्म और ट्रैवल की कंपनी है वो इस बात पे ध्यान दे रही है कैसे अब मार्केट फिर से कैसे खड़ा होगा, फिर कैसे चलेगा, क्योंकि अभी इसके पहले अगर हम देखें तो टूरिज़्म एक लीडिंग मार्केट था, एक अच्छे तरीके से चल रहा था और खूब अच्छे तरीके से फल फूल रहा था, उसकी ग्रोथ खूब अच्छी थी। सालाना जो है 10 से 12 परसेंट के हिसाब से वो ग्रोथ उसका ज़्यादा था, 18-20 परसेंट के हिसाब से भी कुछ कुछ सालों में बढ़ा, लेकिन जो हाल फिलहाल का सिचुएशन है उसमें काफ़ी जीरो की स्थिति में आ गया है। फिर से धीरे धीरे वो रफ्तार पकड़ रहा है, लेकिन अभी भी लोग डर रहे हैं कहीं एक जगह से दूसरे जगह जाने में ड्यू टू कोविड। कोविड का डर अभी भी उनको बना हुआ है, फियर उस चीज़ का बना हुआ है। तो एक एग्जांपल के तौर पे इसकी बात कर सकते हैं, जो भी मेकर्स हैं, अच्छे जो लीडर्स हैं, अभी टूरिज्म के बारे में लगातार इस पर मनन अध्ययन कर रहे हैं। ये बात मैं इसलिए बता पा रहा हूँ आपको, इसलिए कह पा रहा हूँ कि अभी जो केस स्टडी है, जैसे कि मैंने बताया कि इसमें जब नुकसान है, जब बाध्यता की बात आती है, जब क्राइसिस की बात आती है, तो फिर किस तरीके से कंपनी अप्रोच करती है, तो एक लेटेस्ट एग्जांपल आपके पास अभी हाल फिलहाल का ये है। दूसरा कि अगर आप जाते हैं कहीं और कर केस स्टडी के लिए, तो उसमें आप सबसे ज़रूरी चीज़ देखते हैं कि क्या मार्केट्स की विनिंग पावर्स क्या है, मार्केट्स किस तरीके से फ्लक्चुएट कर रहा है, किस तरीके से क्या जिग जैग चल रहा है या फिर सीधे फ्लैट चल रहा है, किस तरीके का मार्केट का क्या इनिशिएटिव मार्केट ले रहा है, किस तरीके के लोगों के पसंद है, स्कीम्स कौन से चल रहे हैं, इन सब सारी चीज़ों को जब आप केस स्टडी जब करते हैं, कोई आपका आदमी जा कर के किसी कंपनी का ब्रांडिंग फील्ड में उतरता है, तब ये चीज़ें आपको मिल पाती हैं। एक दूसरा आता है कि ऑनलाइन सर्वे भी हम तमाम कंपनियां अभी हाल फिलहाल में करा रही हैं, लेकिन सर्वे में क्या होता है, कुछ चीज़ें या उस तरीके का आउटपुट नहीं होता, क्योंकि जो सर्वे में होता है लोग ऐसे भी भर लेते हैं या कुछ उस तरीके से ध्यान देकर नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो फिजिकल जब केस स्टडी आप करते हैं तो निश्चित रूप से उसके परिणाम रूबरू जा कर के जब आप करते हैं तो उसके निश्चित रूप से सकारात्मक परिणाम होते हैं।
अभी आप अगर हम देखें तो ऑनलाइन सर्वे के हिसाब से। नेक्स्ट इसमें हम देखें कि केस स्टडी और क्या हेल्प कर सकता है। तो केस स्टडी इसमें जो है कल्चर के हिसाब से देखता है, रिलीजन के हिसाब से देखता है, डेमोग्राफी के हिसाब से वो देखता है और क्या क्या नॉर्म्स चल रहे हैं अकॉर्डिंगली। सपोज जैसे कि रिलीजियस में किस तरीके की चीज़ें आगे ग्रोथ कर रही हैं, किस तरीके के मार्केट अभी रिलीजन सेक्टर से, कल्चर अभी कौन सा आ, किस तरफ जा रहा है, वेस्टर्न कल्चर को लोग फॉलो कर रहे हैं या फिर इंडियन कल्चर को लोग किस तरीके से कर रहे हैं। जैसे कि अभी हाल फिलहाल के दिनों में काफ़ी जो मेड इन इंडिया का कॉन्सेप्ट काफ़ी डेवलप हुआ है और दूसरा मेड इन इंडिया के अलावा जो ख़ास तौर से जो खाने पीने की जो चीज़ें हैं उसमें ऑर्गेनिक का कॉन्सेप्ट एक डेवलप हुआ है कि ऑर्गेनिक चीज़ें खाएं, जो केमिकल चीज़ें उसको ना खाएं। तो इस तरीके की चीज़ें आप जब मार्केट में स्टडी करेंगे तो देख देख पाएंगे कि किस तरीके से ऐसे हो पा रहा है, किस तरीके से मार्केट कर पा रहा है और कैसे गेन पा रहा है। सब सारी चीज़ें केस स्टडी करने के उपरांत आपको मिलेगी और उससे बेहतर आपको रिस्पांस मिलता है। दूसरा केस स्टडी अभी आपको सिखाता है, जैसे लाइक एक छोटा बॉर्न बेबी होता है, उस तरीके से किसी नए जगह पे एक आइडिया या कोई कॉन्सेप्ट अगर हम देखें कि सिचुएशन किस तरीके से होती है कि एक जैसे कोई डिजास्टर आ जाए, कोई एक, एक तरीके से कोई आ, ऐसा कोई अनहोनी चीज़ें आ जाए, नेचुरल चीज़ें जो कि आप उसमें आप सर्वाइव करना मुश्किल हो, उस समय क्या होता है कि न्यू ब्रांड्स जो होता है, एक जो नया कॉन्सेप्ट आता है उसमें लेकर एक नए तरीके से सोच आता है, नए लोगों के सपने दिखाने की कोशिश करता है और नए उस डिजास्टर को फेस करने के ताकत प्रदान करता है। ये सब सारी चीज़ें जो होती हैं केस स्टडी के स्टडी के उपरांत आपको देखने को मिलती हैं। कैसे आप इसको प्रिपेयर करेंगे, कैसे इसको आप बनाएंगे, एक महत्वपूर्ण पक्ष है। तो इसमें मैक्सिमम जो कंपनियां खास तौर से काम ये करती हैं कि जो उनका जो पिछला प्रोडक्ट होता है, जो सारी चीज़ें होती हैं, जो उसका इन्फॉर्मेशन होता है, जो माहिती होती है, उसके बैकग्राउंड पे पहले जाएंगे, उसका स्टडी वो करते हैं। नेक्स्ट जो नेक्स्ट उनका ब्रांड है जो उस पर देखें, टारगेट ऑडियंस को करेंगे, अपने बजट को फोकस टारगेट करते हैं कि हमारा बजट कितना है, हमारा टारगेट ऑडियंस कौन है, हमको किस तरीके से इसका एडवर्टाइज कराना है, हमारा मार्केट जो क्या ग्लोबल कॉन्सेप्ट में मार्केट हमारा है या फिर किस लोकल तरीके से हम लोक एंड फोक में वो ट्रस्ट करते हैं, इन सब सारी चीज़ों को वह देखता है। अदरवाइज क्या अगर लोक एंड फोक का कॉन्सेप्ट भी काफ़ी हद तक ग्लोबली आजकल हो रहा है, तो निश्चित रूप से जो मार्केट का जो सोशलाइजेशन है, जो वायरल की जो सिचुएशन जो अभी बन रही है, कोई चीज़ें कब वायरल हो जाए इसका कोई ठीक नहीं, किसी एक ने किया, किसी पब्लिक डोमेन में चीज़ें चली जाती हैं सोशल मीडिया पे और एक दिन में कुछ ज़ीरो होता है और नेक्स्ट दिन में हज़ारों, लाखों और करोड़ों में फॉलोअर्स उसके हो जाते हैं। ये सोशल मीडिया का ही कमाल है। तो केस स्टडी इन सब सारी चीज़ों को स्टडी करती है और देखती है किस तरीके से मार्केट करता है और एक नए तरीके से जो न्यूनेस की जो बात आती है वो उसमें पुराने का स्टडीज़ करके और नए को बनाने से पहले जो ब्रिज का कॉन्सेप्ट है, जो ब्रिज बनाने का है कि किस तरीके से हम नया इनिशिएट किस तरीके करें तो वो हम अपना तैयार करते हैं। पुराने की स्टडी करने के बाद उसका फीडबैक जब हमको देखने को मिल जाता है तब। दूसरा उसमें एक और महत्वपूर्ण आता है कि अब ध्यानपूर्वक से उसको जब केस स्टडी हम करते हैं, नेक्स्ट जब बनाते हैं तो जो पिछला जो लूप फॉल्स है, जो पिछली गलतियाँ हैं, उसको हम ओवरकम करने की कोशिश करते हैं, ओवरकम करते हैं। दूसरा, अच्छे से नेक्स्ट स्टडी हम करते हैं, मार्केट के हिसाब से उसको देखते हैं और उसकी पूरी अंडरलाइन करके जो प्रॉब्लम पिछला वाला उसको हम सॉर्ट आउट करने की, जैसे कि तमाम कंपनियाँ क्या करती हैं, जैसे व्हीकल हुआ, कारें हुआ, कुछ उस तरीके से लॉन्च करते हैं, लेकिन तमाम कंप्लेन हो जाने के बाद क्या करते हैं कि सारी जो मार्केट्स में जो कारें होती हैं, जो एजेंसियों में कारें होती हैं, उनको क्या करते हैं, उसको फिर से रिन्यूएट करते हैं, फिर से उसको ले आएंगे, फिर से या तो उसकी सीरीज को वो क्या करते हैं, क्लोज कर देते हैं और नई सीरीज को फिर लॉन्च करते हैं कि जो उसकी जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करने के लिए। इस तरीके की चीज़ें ऐसे हो पाती हैं जब पहला कोई आप लॉन्च करते हैं, उसका फीडबैक देखते हैं और फीडबैक देखने के बाद जो, जो चीज़ें आपको फीडबैक में मिलती हैं तो उसको आप सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। दूसरा इसमें एक चीज़ हमें देखने को मिलती है कि मल्टीपल जो पॉसिबिलिटीज हमें मिलता है कि सोल्यूशन आपको मिलता है। आप केस स्टडी बनाते हैं तो आपको सोल्यूशन देखने को मिलता है कि सोल्यूशन को किस तरीके से आप how to solve the solution, कैसे आप जो है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, सोल्यूशन कैसे उसका ढूंढ के आप लाते हैं। इन सब सारी चीज़ों को आप जब केस स्टडी आप करते हैं, जब केस स्टडी कोई कंपनी करती है तब वो जा कर के समझ पाती है कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम का कैसे हम सोल्यूशन ढूंढें और क्या इसका सोल्यूशन हो सकता है। ये फाइनली आफ्टर जो केस स्टडी होता है उसको पूरा करने के बाद ही ये हो पाता है। नेक्स्ट इसमें वो कंपनी कभी-कभी इसमें ये देखती है किस तरीके से आ, आ, खतरे की स्थिति में क्या करना होता है, उसके लिए भी एक सेफ्टी जोन बना के रखती है कि इन the case अगर कोई आ, उस तरीके से नेचुरल डिजास्टर हुआ है, कुछ उस तरीके कोई घटना घट रही है, तो उस सिचुएशन में किस तरीके से कंपनी टैकल करेगी, किस तरीके से जो उसका मैनेजमेंट है किस तरीके से टैकल करेगा। नेचुरल डिजास्टर आया, कुछ उस तरीके की घटना घट गई या कुछ ऐसा हुआ जो अनएक्सपेक्टेड हुआ, उसके लिए भी कंपनी कुछ हद तक मार्जिन बना कर रखती है, फिर वो प्लान करती है। क्योंकि इन केस अगर इस तरीके की चीज़ें अगर हो जाती हैं, अगर वह प्लान बगैर प्लान के पहले हो जाता है तो निश्चित रूप से पूरी की पूरी कंपनी कोलैप्स हो जाएगी। इसलिए सबसे पहले कंपनी क्या करती है, उन सब सारी चीज़ों के लिए एक सेफ्टी जोन बना कर रखती है ताकि जिससे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सके।
नेक्स्ट इसमें हम देखते हैं कि अपॉर्चुनिटी बेस्ड केस स्टडी कैसे है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि as a comparative case study हम करते हैं। जब भी कोई केस स्टडी करता है तो जो पिछला होता है उसका रिव्यू करता है, रिव्यू करने के बाद मार्केट की जो सिचुएशन उसको बनाता है। अब इसमें हमको देखना है कि क्या अपॉर्चुनिटी बेस्ड केस स्टडी और दूसरा देखते हैं क्राइसिस बेस्ड केस स्टडी हम कैसे करते हैं। तो इसके लिए हम दो एग्जाम्पल एक तरीके से लें। पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं जॉनसन एंड जॉनसन का, साइडनी लेस टाइनोल कैप्सूल्स का 1982 का। उसमें जो पहला एग्जाम्पल है द क्राइसिस क्या होता है, seven people died after the taking extra seven Tylenol capsules that had been the laced with the potassium cyanide, a deadly poison, the killer was never found. इसमें इस तरीके का जो टाइनर कैप्सूल से कंपनी वो बनाती है, कंपनी बनाने के बाद क्या होता है कि उसमें सात लोग जो है मर जाते हैं उसका यूज करने के बाद। और उसमें जब उनका पोस्टमार्टम होता है उसमें ये दिखाता है कि पोटेशियम साइनाइड की मात्रा ज़्यादा थी जिसकी वजह से उनकी मौत होती है। लेकिन उसमें लास्ट में लिखता है कि the killer was never found, killer कभी पाया नहीं गया। अब अब इसमें सिचुएशन है कि कंपनी किस तरीके से अपना डिफेंड करे, कैसे इस आ, को बचाव करे। उसमें अब कंपनी क्या निर्णय लेगी ये महत्वपूर्ण चीज़ है। तो कंपनी क्या करती है, कंपनी जे जे रिस्पॉन्ड करती है, कंपनी कहती है कि सबसे पहले कहती है कि सेफ्टी हमारे ग्राहकों के लिए सबसे बड़ी प्राथमिकता है। सेफ्टी का जो मेजर है, जो हमारा मानक है, सबसे ज़रूरी है और हम सब सबसे उसको प्रायोरिटी पर रखते हैं। उसने क्या किया कि तुरंत ही 31 मिलियन का जो बोतल्स था टाइनॉल का, उसको उसने क्या किया मार्केट से उसको खींच लिया। जैसे मैंने आपको तुरंत अभी बताया कि कुछ जैसे कंपनी जैसे कारें लॉन्च करती हैं, व्हीकल लॉन्च करती हैं, उनमें कुछ उस तरीके के टेक्निकल कुछ फॉल्ट आते हैं तो उसको क्या करते हैं मार्केट से उसको उठा लेती हैं, उसके बाद उसको रिनोवेट करती हैं या फिर नए तरीके से लॉन्च करती हैं। उसी तरीके से इसने क्या किया, जो 31 मिलियंस बोतल थी, जो उसका इन्वेस्टमेंट था, उसको क्या किया, बुलाता, उसको उठा लेता मार्केट से, और उसको बुलाने के बाद क्या करता है कि सब जगह स्टोर को क्लोज कर देता है। और क्लोज करने के बाद फिर से उसको एज ए क्या करता है, उसको एक तरह डंप करता है। डंप करने के बाद पूरी की पूरी जो है आ, उसको क्रैश करता है। क्योंकि इससे क्या होता है कि आ, एक छवि जो बनाने की कोशिश होती है कि सेवन लोग तो मर गए, वो तो आ नहीं सकते, लेकिन जो फिलहाल की जो सिचुएशन है टाइनॉल की बोतल है, उसका जो है इन्वेस्टमेंट जो भी था उसको हम वो बंद करके एक तरीके से डंप करके हम जो भरपाई करने की कंपनी कोशिश करती है। और जो उसका मैक्सिमम जो होता है कि हंड्रेड मिलियंस का जो वर्थ उसका जो कैपिटल होती है वो भी नुकसान होती है। लेकिन कंपनी इसलिए ऐसा करती है क्योंकि लोगों के जो ऊपर जो दिमाग में इस कंपनी की जो निगेटिविटी भरी हुई है उसको पॉजिटिविटी में बदल सकें।
उसमें तमाम तरीके की चीज़ें हो जाती हैं, फिर उसके बाद कंपनी को कुछ रिवार्ड भी मिलते हैं इस तरीके की चीज़ें करने के लिए। तो ये एक तरीके का एक अच्छा इनिशिएटिव और पॉजिटिव होता है, क्योंकि जो कस्टमर होता है, जो बायर्स होता है, उसके उसके दिमाग में एक नई इमेज बने। सेकंड, दूसरा होता है कि जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ये भी कह सके कि नहीं हमने उसको पनिश किया, हमने उसके लिए उसको जो इस तरीके की भरपाई करवाई। तो एक तरीके से एक अच्छा मैसेज, जो गुड मैसेज जो है क्या होता है पब्लिक में डिलीवर होता है। सेकंड, अगर हम लें कि अगर एक एम बी ए क्लासेस का वर्ल्ड वाइड हम एग्जांपल लें तो उसमें हम पाएंगे कि एक सिरिंज जो है, हम जब उसका केस स्टडी करते हैं देखते हैं कि ऐसा एग्जांपल देखने को मिलता है कि एक पेप्सी की जो वाशिंगटन स्टेट में कंपनी होती है उसके उसके रिपोर्ट में ऐसा पाया जाता है, फिफ्टी रिपोर्ट्स करीब करीब ऐसी पाई जाती है कि उसमें कुछ इंजेक्शन का कुछ ऐसे मिला होता है। उस इंजेक्शन में क्या होता है कि कुछ ऐसी मात्रा होती है, कुछ दूसरे तरीके से नरेट करके फिर ये चलना चालू हो जाता है। लेकिन अब पेप्सिको ने क्या किया, रिस्पॉन्ड किस तरीके से किया, पे, पेप्सिको इस बात को जानती थी कि ये जो फॉल्स इंफॉर्मेशंस है इसको पब्लिक में नरेट किया जा रहा है। और फॉल्स नरेट को करने के लिए उसने क्या किया, पहले अपने जो कंटेंट था, जो भी चीज़ें थी उसको पहले वीक जोन को उसको देखती है और जो रिपोर्ट्स है उसको भी देखती है, लेकिन कुछ उस तरीके से उसको लगता है उस कंपनी को कि ये फॉल्स नरेशन है, तो उसके खिलाफ वो मतलब एक, एक तरीके से आ, अच्छा रिस्पॉन्स करती है, एक गुडविल तैयार करती है, एक अच्छा कॉन्फिडेंट दिखाती है और दिखाने को बोलती है कि उसको सारे जो इलीगल इस तरीके से जो आरोप लगाए होते हैं उसको वह खारिज करती है और उस कहती है कि इस तरीके की सारी चीज़ें जो है अफवाह हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे और अगर हम लें देखें कि आशीर्वाद कंपनी का जो फ्लोर है, जो आटा है जिसे हम डेली खाएं, उसमें एक ऐसा नरेशन किया गया कि उसमें उस आटे में ख़ासतौर से प्लास्टिक के कुछ ऐसे कुछ मिक्स किया जा रहा है, एक नरेशन अच्छा क्रिएट हुआ। तो फिर आशीर्वाद कंपनी ने क्या किया कि उसको अपनी इमेज को सही करने के लिए फिर एक अच्छा एडवर्टीज बनाया, उसको फिर दिखाया और उसने बताया कि फाइबर है, आटे का ही फाइबर है, कोई प्लास्टिक नहीं है, ये फाइबर है और लोगों को जो नरेशन है इस तरीके से गलत जा रहा है। तो कंपनी अगर अच्छे अपने उस प्रोडक्ट पर उसको फेथ है, कुछ उसने ऐसा नहीं किया तो अच्छे कॉन्फिडेंट दिखाती है, अच्छा जो इलीगल उस पर जो नरेशन लगा होता है, इलीगल जो आरोप लगे तो उसको खारिज करती है और अच्छा एक माहौल बनाती है, उसका रिस्पॉन्ड करती है। अब इसमें एक चीज़ और है कि क्या इसमें देख सकते हैं, तो इसमें हम देख सकते हैं कि process of record research into, इसमें हम जोड़ने के लिए ब्रांड किस तरीके का ब्रांड है, पर्सनस कहाँ हम कर रहे हैं, किस तरीके का हम केस स्टडी का उसका टाइम पीरियड उसका क्या, पर्टिकुलर हम कहाँ जा रहे हैं, ऑडियंस क्या है, इन सब सारी चीज़ों को प्रिंसिपल्स को अपना करके हम एक केस स्टडी बनाते हैं। दूसरा इसमें हम देखते हैं कि प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करते हैं और स्पेसिफिक जो प्रॉब्लम उसका उसको हम गैदर करते हैं, असाइनमेंटेसली उसको कंट्रीब्यूशंस में एज ए कंट्रीब्यूट करते हैं, एक अच्छा हम फीडबैक तैयार करते हैं।
विद्यार्थी मित्रों, इस सत्र के बाद आप इस बैठ करके भी देख सकते हैं कि किस तरीके के अपने को जांचने के लिए यहाँ पे दो दो क्वेश्चंस दिए गए हैं कि how does case study analysis help organisations in communication strategy and second है what are the key steps to be keen in the mind while analysing case study. अर्थात दो क्वेश्चंस विद्यार्थी मित्रों आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आपने जो पढ़ा उसका क्या रिस्पॉन्स रहा और किस तरीके से अपने आप को सेल्फ इम्प्रूवमेंट आपका हो रहा है। दूसरा कि जब भी विद्यार्थी मित्रों आप पढ़ेंगे तो किसी यूनिट को पढ़ने के बाद अपने आप को ज़रूर देखें और जांचें कि क्या सिचुएशन बन रही है। अगर आप एज ए लेक्चर को सुनते हैं या कोई आप मटेरियल पढ़ते हैं, बुक मटेरियल पढ़ते हैं, तो निश्चित रूप से उसको आप देखें खुद से लिख करके कि आपने जो पढ़ा उसका कितना फ़ीसद आपको याद है, सेवेंटी परसेंट याद है, एट्टी परसेंट याद है, या फिर आप कम कर पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप लिखने का प्रयास करें, उसे बोल के आ, सुनने का प्रयास करें, शीशे के सामने बोलने का प्रयास करें। एज ए आप एज ए विद्यार्थी के नाते, एज ए करियर अगर आप इसमें आप बनाना चाहते हैं, निश्चित रूप से आप इसको अपने खुद का सेल्फ इम्प्रूवमेंट करें और कैसे अपने आप को जांचें। तो विद्यार्थी मित्रों, आज का जो ये सत्र था, जो यूनिट 14 था पेपर टू का, ये आज यहीं पे समाप्त होता है। और विद्यार्थी मित्रों, निश्चित रूप से हम आपको शुभेच्छा देते हैं कि आप पढ़ेंगे और अपने अच्छे करियर की तरफ ध्यान आकर्षित, करियर की तरफ आपको अच्छा रिस्पांस मिलेगा। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।